श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दर्शकों, अगर आपके घर में तुलसी का पौधा है तो आपके घर में कंगाली भी आ सकती है। भूल कर भी इस दिशा में आप तुलसी का पौधा ना रखें। यदि आपके घर में इस दिशा में तुलसी का पौधा रखा है तो तुरंत ही उसका स्थान बदल दें, अन्यथा आपके घर में कंगाली कब आ जाएगी आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा। तुलसी के पौधे को पूजनीय माना जाता है। धार्मिक मान्यता है कि तुलसी के पौधे में धन की देवी माँ लक्ष्मी का रूप होता है। नियमित रूप से सुबह शाम तुलसी के पौधे की पूजा करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होकर घर में वास करती हैं और उस घर में सुख समृद्धि का वास होता है। मान्यता है कि भगवान विष्णु को तुलसी जी बेहद प्रिय हैं, इसलिए उन्हें तुलसी अर्पित करने से दुगना फल हमें प्राप्त होता है। प्रत्येक व्यक्ति को घर में तुलसी का पौधा लगाना चाहिए। तुलसी अगर किसी शुभ दिन शुभ समय में लगाई जाए तो विशेष फलदायी साबित होती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि तुलसी को सही दिशा में रखने पर ही उसके सकारात्मक परिणाम देखने को हमें मिलते हैं। तुलसी की नियमित पूजा करने से व्यक्ति को मृत्यु के मोक्ष की प्राप्ति होती है। वास्तु जानकारों के अनुसार तुलसी के पौधे को सही दिशा में लगाने से ही घर में खुशियों का वास होता है। अगर आपने इस गलत दिशा में तुलसी का पौधा रखा है या लगाया है तो आप पर बड़ा संकट आ सकता है। कहते हैं कि गलत दिशा में रखा तुलसी का पौधा घर में नेगेटिव एनर्जी फैला सकता है। इससे शारीरिक, मानसिक और आर्थिक हानि तीनों का सामना हमें करना पड़ता है। तुलसी के पौधे को पूर्व दिशा में लगाना बहुत ही उत्तम माना जाता है। अगर आपके घर में पूर्व दिशा में जगह नहीं है तो फिर आप इसे उत्तर या फिर उत्तर पूर्व दिशा यानी ईशान कोण का भी चुनाव कर सकते हैं। इस दिशा में तुलसी का पौधा लगाने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है, साथ ही माँ लक्ष्मी की भी कृपा बनी रहती है। मान्यता है कि तुलसी का पौधा तभी लाभप्रद होता है जब उसे सही दिशा में लगाया जाता है, इसलिए घर की दक्षिण दिशा में तुलसी का पौधा भूलकर भी आप ना लगाएं। दक्षिण दिशा को पितरों की दिशा माना गया है। ऐसे में इस दिशा में तुलसी का पौधा लगाने से फायदे की जगह आपको नुकसान हो सकता है। कई लोग तुलसी का पौधा घर की छत पर रखते हैं, ऐसा हमें बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। वास्तु के अनुसार तुलसी के पौधे को छत पर रखना अशुभ माना जाता है। तुलसी के पौधे के आसपास कभी भी कांटेदार पौधा आप न लगाएं। इसकी जगह केले का पेड़ भी लगा सकते हैं। मान्यता है कि केले के पेड़ में भगवान विष्णु का वास होता है। रविवार और एकादशी के दिन तुलसी के पौधे में जल अर्पित आप भूलकर भी ना करें और ना ही तुलसी की पूजा करें। इसके साथ ही इस दिन तुलसी की पत्तियों को भी नहीं तोड़ना चाहिए। माना जाता है कि इससे हमें आर्थिक तंगी हो सकती है और माँ लक्ष्मी हमसे रुष्ट हो सकती हैं।
श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दर्शकों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो, मेरे वीडियो के द्वारा दी गई जानकारी आपके कुछ कार्य आई हो, तो मेरे वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि मेरा जो भी नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दर्शकों, हर हर महादेव, जय माँ लक्ष्मी।